हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों फाइनली मैं आपके लिए आपके साइंस का क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूँ। आपके क्लास एट के लिए आपका जो दो बजे एग्जाम होने वाला है उसका दोस्तों फाइनली क्वेश्चन पेपर मिल चुका है। तो जल्दी से दोस्तों सभी क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए, सभी क्वेश्चनों के मैं आंसर आपके लिए सॉल्व कराऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले दोस्तों आप यदि हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना। तो देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका, चंद्रमा की कलाओं के घटने का कारण क्या है? तो चंद्रमा की कलाओं के घटने का कारण यह है कि हम चंद्रमा का केवल वह भाग ही देख सकते हैं जो हमारे, हमारी ओर प्रकाश को परावर्तित करता है। तो आ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सही है? तो इसमें दोस्तों सभी धातु तन्य होती हैं, ये गलत हो जाएगा। सभी अधातुएं तन्य होती हैं, ये भी गलत हो जाएगा। कुछ अधातुएं तन्य होती हैं, ये भी गलत, गलत हो जाएगा। सामान्यतः धातुएं तन्य नहीं होती हैं, तो सामान्यतः सभी धातुएं, कुछ अधातुएं तन्य होती हैं, तो यहाँ पे सामान्यतः अधातुएं तन्य नहीं होती हैं, तो कुछ धातुएं कुछ धातुएं तन्य नहीं होती हैं। तो द ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, आंतरिक निषेचन क्या होता है? तो आंतरिक निषेचन मादा के शरीर के अंदर पाया जाता है, तो आ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। संचरणीय रोगों का मुख्य कारण क्या है? तो घरेलू मक्खी इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरपतवार नाशी क्या है? तो टू फोर डी क्या हो जाएगा दोस्तों? टू फोर डी इसका क्या हो जाएगा? एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सामान से लदी ट्रॉली को चलाने के लिए उसको धकेलना पड़ता है, क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? धकेलना पड़ता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खाली जगह एक विशिष्ट प्लास्टिक है जो बर्तन, तेल और जल को चिपकने नहीं देता है। तो वो क्या है दोस्तों जो चिपकने नहीं देता है उसको टेफलॉन कहते हैं, तो टेफलॉन प्लास्टिक है वो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में काम आने वाला द्रव ईंधन कौन सा है? तो एलपीजी। क्या है दोस्तों? एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीले हरे शैवाल वायु से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, किसका करते हैं दोस्तों? एन टू, नाइट्रोजन, हिंदी में भी लिख सकते हैं नाइट्रोजन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसकी जिसमें मिट्टी की उर्वरता, ये, ये हो गया नीले हरे शैवाल वाला। इसके बाद देखिए अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, रबी की और खरीफ की दो दो फसल। तो रबी की फसल क्या होती है दोस्तों? गेहूं और चना हो जाएगा, गेहूं और चना। और खरीफ की फसल क्या हो जाएगा? मक्का और बाजरा, मक्का और बाजरा क्या हो जाएगा? खरीफ की फसल हो जाएगी। पेट्रोलियम के किन्हीं दो संगठनों के नाम व उपयोग, तो पेट्रोलियम के दो खनिज, एक तो पेट्रोल हो जाएगा, इसका उपयोग वाहनों के चला वाहनों वाहनों को चलाने में किया जाता है, और एक, एक क्या है दोस्तों? कोयला, कोयला इसको क्या है? जलाने में उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्या होगा यदि हम वृक्षों को लगातार काट दें? तो यदि हम लगा, लगातार वृक्षों की कटाई करेंगे तो वनों का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा और हमारे पर्यावरण, पर्यावरण का जो वातावरण है वो वो क्या हो जाएगा? अस्त व्यस्त हो जाएगा और हम, हमें जो, हमें श्वास लेने में कठिनाई होगी और लकड़ी की आपूर्ति कमी, कम हो जाएगी, लकड़ी कागज़ आदि की आपूर्ति कम हो जाएगी। इस तरह से पूरा हमारा जो पर्यावरण है वो पर्यावरण है वो क्या हो जाएगा? एक तरह से दोस्तों अस्त व्यस्त हो जाएगा और ऐसे आप लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कायांतरण किसे कहते हैं? प्रभावित हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हमारा जो वातावरण है वो प्रभावित हो जाएगा। इसके बाद देखिए तो कायांतरण किसे कहते हैं? तो कायांतरण क्या होता है? जब एक जीव एक जीव वैज्ञानिक प्रक्रिया जिसमें किसी जानवर के पैदा होने या अंडा देने के, अंडा देने के बाद बाहर निकलने के बाद कोशिका की बढ़ोतरी उसके ढांचे से, ढांचे में कम समय में बढ़, कम समय में होने वाले परिवर्तन आते हैं। जैसे उदाहरण क्या हो जाएगा? मेढक में कायांतरण। बल किसे कहते हैं? तो बल क्या है? द्रव्यमान के साथ वस्तु की परस्पर क्रिया जो वस्तु के वेग को बदलने का कारण होती है उसे बल कहते हैं। और बल क्या होता है? बल संपर्क बल और असंपर्क बल। एक एक उदाहरण, संपर्क बल में क्या आता है? घर्षण बल आता है। और असंपर्क बल में क्या आता है? गुरुत्वाकर्षण बल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम उपग्रह किसे कहते हैं? तो कृत्रिम उपग्रह जो मानव निर्मित पिंड, मानव निर्मित पिंड जो पृथ्वी तथा अन्य ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उन्हें कृत्रिम उपग्रह कहते हैं, क्योंकि ये मानव निर्मित हैं। कोई दो कृत्रिम उपग्रह, पहला आर्यभट्ट हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा? भास्कर। पहला आर्यभट्ट और दूसरा भास्कर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघुत्तरात्मक प्रश्न, जहाँ तक संभव है प्लास्टिक का उपयोग कम करना चाहिए। इसको आप, इसके आप लिख सकते हैं कथन, क्योंकि प्लास्टिक हमारे वातावरण को दूषित करते हैं। ये क्या होते हैं? अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ होते हैं, ये कभी नष्ट नहीं होते हैं और पशुओं के आंतों में फंस जाते हैं, तो ऐसे आप लिख सकते हैं। मोमबत्ती की ज्वाला का नामांकित चित्र बना सकते हैं। मैंने चित्र की वीडियो आपके लिए बता दी है, इम्पोर्टेंट, उस पर जाकर देख सकते हैं। ऐसे इसमें तीन भाग होते हैं, सबसे ऊपरी भाग, बी मध्य भाग और नीला निचला भाग। सबसे ऊपरी भाग नीला होता है, बीच का भाग पीला होता है और नीचे का भाग काला होता है। ऐसे आप लिख सकते हैं। कोशिका के गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं? तो कोशिका में गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं ये आपको बताना है। और उनके कार्य, कार्य क्या है दोस्तों? कार्य होते हैं आनुवांशिक गुणों का संवहन करना, मानव में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को बताना, तो ऐसे आप लिख सकते हैं। किशोरावस्था को प्रभावित कर यौवन अवस्था में होने वाले किशोरावस्था को परिभाषित कीजिए। किशोरावस्था बारह से पन, बारह से इक्कीस वर्ष की आयु को किशोरावस्था कहते हैं। और यौवन अवस्था में होने वाले परिवर्तन, दाढ़ी मूछ का आना, आवाज़ का भारी होना, आवाज़ का पतला होना।
ऐसे और हार्मोनों का परिवर्तन, तो ऐसे आप लिख सकते हैं। या फिर अथवा में संतति के लिंग निर्धारण का बता सकते हैं, जैसे एक्स एक्स और एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं, इसमें क्या होता है इक्कीस बाईस का फॉर्मूला लगा के आप बता सकते हैं, पहले का पहले से और पहले का दूसरे से और दूसरे का पहले से, ऐसे आप बता सकते हैं। जब एक्स और वाई मिलते हैं तो लड़की प्राप्त होती है, सॉरी लड़का प्राप्त होता है एक्स वाई पर, और एक्स एक्स मिलते हैं तो लड़ लड़की और ये लड़का। इसके बाद देखिए घर्षण मित्र है व शत्रु है, क्योंकि घर्षण घर्षण से हम क्या है, घर्षण होने पर हम ज़मीन पर चल सकते हैं, इसलिए यह मित्र हो जाएगा। और घर्षण की वजह से पंखा पंखा घूमता नहीं है, इसलिए ये शत्रु हो जाएगा। तो ऐसे आप लिख सकते हैं उदाहरण सहित, या फिर आप अथवा में लिख सकते हैं, आपको हल्की पेटिका धकेलनी है, नीचे वाला कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आग लगते समय फायरमैन पानी के हौज से पानी का उपयोग करने से पहले कुछ मुख्य विद्युत आपूर्ति को बंद कर देता है, क्योंकि जो पानी होता है उसमें नमी होती है और नमी के संपर्क से हमें करंट लग सकता है, इसलिए पहले ही बिजली को बंद कर दिया जाता है। इसके बाद क्या शुद्ध जल आसुत विद्युत का चालन करता है? तो नहीं, यह नहीं करता है। और नहीं करता है तो क्यों नहीं करता है? क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनों का वाहन वाहक नहीं होता है, इसमें इलेक्ट्रॉनों की कमी की वजह से नहीं होता है। तड़ित प्रक्रिया क्या है? तो बिजली जो प्रका जब प्रकाशीय बिजली प्रकाशीय बिजली कड़कती है तो उसको हम तड़ित प्रक्रिया कहते हैं। और तड़ित प्रक्रिया से सुरक्षा तो हमें बाहर नहीं निकलना चाहिए, छतरी छाते का यूज नहीं करना चाहिए और बहते हुए पानी में नहीं नहाना चाहिए और विद्युत विद्युत की सामग्रियों को नहीं छूना चाहिए और टेलीफोन या फ़ोन पर बातें नहीं करनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है, या फिर अथवा में लिख सकते हैं भूकंप की शक्ति का पैमाने का व्यक्त कीजिए। तो भूमि की शक्ति का पैमाने, भूकंप की शक्ति रिएक्टर से मापी जाती है और इससे बचने के आप उपाय लिख सकते हैं। सावधानियाँ, सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में क्यों नहीं रखते हैं? क्योंकि सोडियम और पोटेशियम बहुत ही अधिक क्रियाशील धातु है और ये ये वायु और वायु और नमी के संपर्क में आग आते ही आग पकड़ लेती हैं, इसलिए इनको मिट्टी के तेल में रखा जाता है। नींबू के अचार को एल्यूमिनियम के बर्तन में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि नींबू में अम्ल होता है और अम्ल की अभिक्रिया जब धातु से होती है तो एक विषैला पदार्थ बन जाता है, जिसके कारण यह हानिकारक भी हो सकता है, इसलिए नहीं रखते हैं। विस्थापन अभिक्रिया कैसे कहते हैं और एक समीकरण द्वारा समझाना है। तो अधिक क्रियाशील धातु का निम्न क्रियाशील धातु को विस्थापित करना, प्रतिस्थापित करना विस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। जब तनु सल्फ्यूरिक अम्ल को, जब एच सी एल को सी you copper की प्लेट में, कॉपर की प्लेट में डाला जाता है तो क्या होता है? तो इसमें क्या होती है, कॉपर धातु कॉपर धातु हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती है, तो copper C L, copper chloride बना लेती है, C U C L two बना लेती है। इसे आप लिख सकते हैं। एक दो लाख चार, एक दो लाख चार सेकंड में चालीस दोलन करता है तो इसका आवर्तकाल, तो आवर्त क्या होता है दोस्तों? दोलन प्रति सेकंड।
टी बराबर दोलन प्रति सेकंड, दोलन है चालीस और समय चार का, तो चार का भाग लगा दीजिए दस, तो आवर्तकाल दस सेकंड हो जाएगा। ध्वनि प्रदूषण मानव के लिए किस प्रकार हानिकारक है, तो ये आप लिख सकते हैं, या फिर अथवा में इन तीनों को भी कर सकते हैं नीचे वाले। इसके बाद देखिए ये नियमित विसरित परावर्तन भी कर सकते हैं। नियमित क्या होता है, समतल दर्पण पर परावर्तित होता है, और विसरित क्या होता है, खुदरे पर। मानव नेत्र का चित्र बनाइए। नेत्र की देखभाल के लिए आप क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए। जल प्रदूषण किसे कहते हैं और गंगा का कार्य परियोजना पर संक्षिप्त टिप्पणी, या वायु प्रदूषण कम करने के दो उपाय, या फिर अथवा में इनको भी लिख सकते हैं। ताजमहल की सुंदरता का पर संकट का कारण क्या है, अम्लीय वर्षा। अम्लीय वर्षा के कारण सुंदरता घट रही है। विश्व उष्णन ग्लोबल वार्मिंग किसे कहते हैं, जब जब वायुमंडल का तापमान बढ़ता है तो इस जब तो इसे क्या कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग कहती है। इससे क्या होता है, ग्लेशियर पिघल जाते हैं और ग्रीन हाउस प्रभाव जिसे हम कहते हैं, और अधिक अत्यधिक गर्मी होती है। तो ऐसे आप लिख सकते हैं। तो आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, all the best for your exam.